हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका Ps Art YouTube channel पे। मेरा नाम है लीना जैन। आज का हमारा टॉपिक है best courses for web development. तो आज के वीडियो में हम देखेंगे कि web development के लिए सबसे अच्छे कोर्सेज कौन-कौन से हैं और उनके डिस्काउंट लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, वहां पर जाके आप चेकआउट कर सकते हैं। और अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए ताकि मैं नेक्स्ट कोई भी वीडियो अपलोड करूँ तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं।
ओके गाइस, तो आने वाले 25 साल में अगर आपको मार्केट में टिके रहना है तो गाइस सबसे बढ़िया टेक्नोलॉजी है web development. ठीक है, अगर आप web development सीख लेते हो तो आपको कभी भी कोई मार्केट से बाहर नहीं निकाल सकता। यानी कि भले आप फ्रीलांसिंग कर लो, भले आप जॉब कर लो, web development एक ऐसी चीज है जिसमें एक ह्यूमन की जरूरत तो पड़ेगी ही पड़ेगी। तो अगर आप अपने आप को अपग्रेड करते रहते हो web development में तो गाइज आप हमेशा आगे बढ़ते रहोगे और आपको कभी भी कोई भी मतलब ऐसी ले ऑफ नहीं कर सकता। एक दिन में ले ऑफ में जो बहुत सारे लोग निकल जाते हैं ना, उसमें आप नहीं निकलोगे, है ना। तो ये एक बहुत ही बड़ी बात है और इसीलिए आज के इस वीडियो में हम बात कर रहे हैं पांच ऐसे कोर्सेज जो कि आपको web development के केस में करना चाहिए। अब पांच में से सारे के सारे नहीं करने हैं आपको, है ना, आपको कोई भी एक करना है। तो गाइस सबसे पहले बता दूं कि आपको ये कोर्सेज करने कहां से, और कोर्सेज करने के लिए आप यूज कर सकते हो Skillshare का। अब डेफिनेटली ये एक पेड ऑप्शन है, लेकिन गाइज यहां पर अच्छी बात यह है कि अगर आप Skillshare का मेंबरशिप लेते हो एक महीने का तो तीन सौ चालीस रुपए लगेंगे और तीन सौ चालीस रुपए में इस पूरे प्लेटफॉर्म में जितने भी कोर्सेस है वो सब आपके लिए फ्री हो जाएंगे। अब यहां पर आपको पर्टिकुलर कोई एक कोर्स खरीदने की जरूरत नहीं है, या दो कोर्स या पांच कोर्स खरीदने की जरूरत नहीं है, जैसे कि यूडेमी में होता है। फॉर एग्जांपल अगर आपको पांच कोर्स चाहिए, ये एक दो तीन चार और ये पांच, इन पांचों कोर्सेज को मिला के जस्ट जब ऑफर चल रहा होगा तो दो हजार रुपए में ये पांच कोर्स मिलेंगे, यानी कि एक कोर्स के कुछ चार सौ रुपए लगेंगे। ठीक है, तो पांच कोर्स के दो हजार मान के चलो। और नॉर्मली क्या होता है कि अपने यूडेमी में फोर एटी रुपीज का एक कोर्स होता है, अगर उस हिसाब से देखा जाए तो दो हजार दो सौ रुपए लग जाएंगे आपके पांच कोर्स पूरा सीखने के लिए। लेकिन यहां पर सिर्फ तीन सौ चालीस रुपए एक महीने का आप पे करो और आप उस महीने में वो पांचों कोर्सेज सीख सकते हो। ठीक है, वो पांच तो छोड़ो, आप इस पूरे साइट में जितने भी कोर्सेज है, जिन चीजों के बारे में भी आपको सीखना है वो सब कुछ सीख सकते हो, है ना। और हर एक कोर्स को आप चेक कर सकते हो कि कौन सा कोर्स आपके लिए अच्छा है, कौन सा कोर्स आपके लिए सही नहीं है, कोर्स में क्या-क्या चीजें कवर्ड है, क्या-क्या कवर नहीं कर रहे हैं, सब कुछ आप देख सकते हो। और उसके बाद आप डिसाइड कर सकते हो आपको कौन सा कोर्स इनमें से लेना चाहिए। ठीक है, लेकिन अभी फिलहाल के लिए web development के लिए मेरे पास यहाँ पर पांच बहुत ही अच्छे कोर्सेज मैंने निकाल के रखे हुए हैं। तो सबसे पहला कोर्स बात कर लेते हैं जो कि है web flow boot camp. Guys ये जो कोर्स है, इस कोर्स में आप पूरा वेब फ्लो सीख सकते हो ग्यारह घंटे पैंतीस मिनट का ये पूरा टोटल कोर्स रहने वाला है। यहाँ पर पूरा इंट्रोडक्शन से लेकर हर एक चीज कवर करी गई है, ठीक है। आप देख सकते हो जैसे कि यहाँ पर सबसे पहले इंट्रोडक्शन है, फिर वेब फ्लो के बारे में इंट्रोडक्शन है और वेब फ्लो का एनवायरनमेंट आपको बताया जाएगा, यानी कि जो इंटरफेस वगैरह सारी चीजें रहेगी, और HTML CSS का एक ओवरऑल आइडिया दिया जाएगा, ठीक है। और बॉक्स मॉडल से शुरू करेंगे, फिर वेब फ्लो के एक एक एलिमेंट्स के बारे में बात करेंगे, div, section, container, grid, list, link, block, button, typography, image, video, Lottie, animation, forms, और इस तरीके से सारे एक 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 चीजों का बेसिक सारी चीज समझाएंगे। फिर उसके बाद यहां से प्रोजेक्ट शुरू होगा, ठीक है। प्रोजेक्ट वन, प्रोजेक्ट पेज और यहाँ पे part one, part two, part three, और उसके बाद आपको यहाँ पर एनिमेशंस, इंटरेक्शंस, बहुत सारी चीजों के बारे में यहाँ पर सिखाया जाता है। तो गाइज वेब फ्लो आज के डेट में आपको सीखना चाहिए, क्योंकि देखो अगर हम पांच साल पहले चलाए तो वेब फ्लो जो है इतना ज्यादा पॉपुलर नहीं था। आज के डेट में वेब फ्लो की जो है मार्केट में डिमांड बहुत बढ़ रही है, तो ऐसे में वेब फ्लो सीखना आपके फ्यूचर को ज्यादा स्ट्रेंथ दे सकता है। तो इसीलिए कहीं ना कहीं मैं कहूंगा कि ये वाला कोर्स है ये मेरे लिस्ट में पहले नंबर पे रहेगा। अगर आपको इन पांच में से कोई एक शुरू करना है तो मैं आपको कहूंगा कि आप वेब फ्लो का ये वाला कोर्स करो, ठीक है। आप जैसे कि फॉर एग्जांपल अभी जैसे मैंने इसका पूरा ईयरली प्लान खरीद लिया है, तो मैं इनमें से कोई भी जो है वो प्ले कर सकता हूँ। फॉर एग्जांपल मैं कर देता हूँ ये वाला सेक्शन, ठीक है, एट्थ मैंने चैप्टर जो है इसे ओपन कर दिया है, तो यहाँ पर देख सकते हैं ये सेक्शन वेब फ्लो अकेडमी, और मैं इसको आगे मूव कर सकता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर कुछ इस तरीके से इंटरफेस रहेगा और यहाँ पर जो है वेबसाइट जो है बिल्ड की जा रही है। ओके, तो यहाँ पे नीचे आपके पास जो है बहुत सारे ऑप्शंस रहेंगे, ट्रांसक्रिप्ट रहेगा, डिस्कशन रहेगा। आप अगर कुछ पूछना चाहते हो किसी एक पर्टिकुलर स्टेज पे, इस पूरे वीडियो में किसी एक पर्टिकुलर स्टेज पे अगर आपको कुछ भी नोट लेना है तो उस जगह पर आप वो नोट ले सकते हो, ठीक है। जैसे कि ये पोजीशन है, यहाँ पर मुझे नोट लेना है, मैं इसको पोस्ट करूंगा और इधर एक नोट लिख दूंगा, ताकि अगली बार जब यहाँ आऊंगा मैं तो मुझे पता रहेगा कि ओके इस पर्टिकुलर जगह पे मैंने एक नोट लिखा लिखा हुआ था। तो ये यहाँ पर एक ऑप्शन रहेगा आपके पास। और यहाँ पर डिस्कशंस रहते हैं लोगों का, जिनका भी डाउट रहता है वो पूछते हैं और जिस टीचर जो है वो उसका जवाब देते हैं, ठीक है। तो ये सारी चीजें रहेंगी प्रोजेक्ट और रिसोर्सेस, और इसके अंदर जो भी रिसोर्सेस यूज किए गए हैं वो सारे रिसोर्सेज के अंदर एडेड होते हैं। मतलब अगर आपको एक इमेज भी चाहिए, ये पर्टिकुलर इमेज अगर आपको चाहिए तो सारे रिसोर्सेज के अंदर यहाँ पर एडेड होते हैं, तो आप उन सारे रिसोर्सेज को भी यहाँ से एक्सेस कर सकते हो, ठीक है। ये देखिए ये एक रिसोर्स है build your first project dot zip, तो ये यहाँ पर दिया गया है। इस ये इस पर्टिकुलर एक ट्यूटोरियल का है, ऐसे हर एक ट्यूटोरियल का यहाँ पर आपको जो है प्रोजेक्ट्स और रिसोर्सेज के अंदर जो भी चीज यूज की गई होगी वो यहाँ पर आपको मिल जाएगी। आप सिंपली इसको यहाँ से डाउनलोड कर सकते हो, ठीक है। तो ये चीज रहेगी। और बाकी अगर आपके कुछ भी डाउट्स है तो आप डिस्कशन में इसको पूछ सकते हो, तो ये सारे ऑप्शन आपको यहाँ पे मिल जाते हैं, ठीक है। और एक प्रॉपर फॉर्म में यहाँ पर हर चीज अरेंज होती है। देखो यूट्यूब पे बहुत सारी चीजें मिलती है सीखने को, लेकिन कभी भी इतना प्रॉपर फॉर्म में आपको नहीं मिलता है। तो ये हो गया हमारा पहला कोर्स जो कि है वेब फ्लो बूट कैंप। अब चलते हैं नेक्स्ट कोर्स की तरफ। तो गाइस ये एक और कोर्स है जो कि modern front end web development, HTML, CSS, JavaScript, Sass and TypeScript, इसके अंदर ये सारी चीजें कवर करी गई है। तो आप ये वाला कोर्स भी जो है ले सकते हैं, क्योंकि मुझे लगता है कि ये वाला कोर्स भी एक बहुत इफेक्टिव कोर्स है। अगर आपको एक ओवरऑल आइडिया चाहिए इन सब चीजों के बारे में। देखो कोई भी कोर्स को शुरू करने से पहले वो क्या हम करने वाले हैं एग्जैक्टली और उसकी क्या कैपेबिलिटीज है उस हर एक पर्टिकुलर चीज की। HTML क्या कर सकता है, ठीक है, पता होना चाहिए। CSS क्या कर सकता है हमें पता होना चाहिए, ठीक है। तो एक ओवरऑल बेसिक आइडिया जो है वो आपको यहां से मिलेगा और इसके बाद आपको इसके बारे में और डिटेल कोर्स लेना चाहिए जिसके बारे में हम आगे बात करेंगे। एक बार हम इस पांचों कोर्सेज के बारे में समझ लेते हैं और उसके बाद हम एक एक पर्टिकुलर एक चीज के बारे में आगे बढ़ेंगे, ठीक है। तो ये एक बेसिक आइडिया आपको दिला देगा कि आपको ये HTML, CSS, JavaScript, Sass और टाइपस्क्रिप्ट क्या है, कहां से शुरू करना, देखो सीखना कहां से शुरू करें ये भी एक बहुत बड़ा सवाल होता है। तो ये जो प्रॉब्लम है ये इसमें सॉल्व हो जाएगी आपकी, ठीक है। और नेक्स्ट आता है यहाँ पे website creation master class using WordPress and Elementor. Guys WordPress और एलिमेंटोर अगर आपने सीख लिया ना तो आपको कभी जिंदगी में जॉब जॉब करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि ये फ्रीलांसर्स का काम है। यहां पर ये आ जाता है पूरा फ्रीलांसर काम। यहां पर अगर आप एक वर्डप्रेस वेबसाइट बनाना सीख लोगे और उसमें आप एलिमेंटोर का यूज करके बनाना अगर आप सीख लेते हो तो ऐसे में फिर आगे आपका करियर बहुत आसान हो जाएगा। क्योंकि अगर आप ये सोचो ना वर्डप्रेस वेबसाइट बनाना में एक तो सबसे अच्छी बात यह कि टाइम बहुत कम लगता है, ठीक है। हाँ डेफिनेटली आपको पे कम करते हैं। जब आप वर्डप्रेस से कोई वेबसाइट बना के देते हो तो आप अभी अस्सी हजार, पचास, सौ पचास हजार, अस्सी हजार, एक लाख रुपए अगर आप उस वेबसाइट के लिए मांगे तो कोई नहीं देगा, लेकिन कोई भी आपको दस हजार रुपए तो दे ही देगा उस वेबसाइट को बनाने। और वेबसाइट बनाने में आपको पांच से छह दिन से ऊपर लगते नहीं है। तो पांच से छह दिन के लिए आप दस हजार रुपए अगर आप किसी से लेते हो तो आपके तीन चार क्लाइंट्स अगर हुए तो आराम से आप पांच छह दिन के अंदर अंदर तीस चालीस हजार रुपए कमा सकते हो और कमा रहे हैं, है ना। मैं ऐसा नहीं कह रहा हूं कि कोई ऑनलाइन कोई बंदा कमा रहा है, मैं कह रहा हूं कि मेरे दोस्त कमा रहे हैं। हाँ, और जॉब तो करते ही है वो लोग, और उसके अलावा घर जाके पांच छह दिन के अंदर अंदर एक एक दो दो वेबसाइट बना के दे देते हैं अपने क्लाइंट्स को, है ना। तो वो अलग तरह से मतलब अपना घर बैठे बैठे अपना फ्रीलांसिंग के थ्रू भी वो लोग कमा रहे हैं। तो हाँ, अगर आपको फ्रीलांसिंग किसी पर्टिकुलर ज्वाइन करना है तो गाइस लिंक आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा और स्किल शेयर का Discount Link भी मैं आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो वहां से जाके वो भी परचेस कर सकते हैं। मंथली लो आप ईयरली लो, कोई फर्क नहीं पड़ता। कोई ईयरली लो तो चार हजार रुपए में पूरे ईयर का हो जाएगा। मंथली लेने जाओगे तो हर महीने के तीन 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 सौ तीन सौ चालीस रुपए आपको कुछ देने पड़ते हैं यहाँ पे। तो तीन सौ चालीस रुपए में आप एक एक महीने का भी ले सकते हो। तो अब आप डिपेंड करता है कि आप क्या प्रेफर करते हो। अगर हम तीन सौ चालीस रुपए का देख लें, तीन सौ चालीस इंटू बारह, तो यहाँ पर ये निकल के आता है चार हजार अस्सी रुपए। और अगर आप पूरे साल का एक साथ देते हो तो चार हजार बत्तीस रुपए लगते हैं। तो कोई बहुत बड़ा फर्क यहाँ पर नहीं पड़ रहा है, है ना। तो हाँ, आप जो भी जैसा भी आप मंथली लेना चाहते हो मंथली लो, नहीं तो ईयर लेना चाहते हो ईयर लेना, तो दोनों ही ऑप्शन आपके पास यहाँ पर अवेलेबल है, ठीक है। नेक्स्ट आता है आपका जो ये है पाइथन। गाइस पाइथन के बारे में तो आपको पता ही है, पाइथन कितना पॉपुलर है और पाइथन में जॉब्स कितनी आसानी से मिल जाती है, ठीक है। तो इसीलिए पाइथन अगर आप सीखना चाहते हो तो ये एक बेस्ट कोर्स रहने वाला है।
कोविड पैंथी नाम है इस टीचर का और गाइस बहुत ही कमाल का ट्यूटोरियल है। मैंने इसको खुद से, मैंने इसको पूरा चेक किया है और मुझे काफी सही लगा। अगर आप इस पाइथन को एक बार यहाँ से सीख लेते हो तो उसके बाद अपने लेवल पे करना शुरू कर सकते हो आप, ठीक है। तो ये एक बहुत ही बढ़िया कोर्स है, छह घंटे तीस मिनट का कोर्स है, आप इसको करो और उसके बाद आपको एक करियर को एक डायरेक्शन मिल जाएगा। नेक्स्ट कोर्स है हमारा यहाँ पे A S P dot net. अगर आप A S P dot net करना चाहते हो तो गाइज ये एक बहुत ही कमाल का कोर्स है। यहाँ पर आप देख सकते हो इसका पूरा ड्यूरेशन रहेगा नौ घंटे का, ठीक है, और 51 लेसन है। और गाइज बहुत ही कमाल का कोर्स है, बहुत प्यारा कोर्स है ये। अगर आप ये कर लेते हो तो आप पूरा का पूरा A S P dot net कुछ भी नहीं बचेगा। इसके बाद A S P dot net में सीखने के लिए कुछ भी नहीं बचेगा, ठीक है। यहाँ पे विजुअल स्टूडियो इंस्टॉल करने से लेकर हर एक चीज बताइए आपको, तो पूरा गाइड किया गया है। तो गाइज आप इस ट्यूटोरियल को भी ले सकते हो। तो मेरे हिसाब से हालांकि लिया तो पूरे साइट को जाता है यहाँ पर, पर आपको ये कोर्सेज करना चाहिए। यहाँ पर बता दूं मैं, यहाँ पे ये ट्रेवोर विलियम्स नाम से है ये कोर्स, ठीक है, आप चेक कर सकते हो। और इससे पहले वाला जो था मैंने आपको बता दिया कोविड। और अगर हम वर्डप्रेस की बात कर ले तो राहुल अरोरा। और नेक्स्ट है ये हमारा मॉडर्न फ्रंट यानी कि H T M L C S S का बेसिक कोर्स क्रिस्टोफर डॉट। और यहाँ पर आपको ये वाला कोर्स मिल जाता है आराश अहादज़ादे, जो भी है मतलब, आ, तो ये वाला जो बंदा है इस बंदे का आप ये कोर्स ले सकते हो वेबफ्लो में। तो गाइज ये पांच कोर्सेज मैं आपको रेकमेंड करता हूँ। अब इसके अलावा मैं आपको बता देता हूँ इसकी प्राइसिंग वगैरह क्या रहने वाली है। तो यहाँ पर हम आ जाते हैं और इधर ये देखिए थ्री फोर्टी रुपीज पर मंथ रहेगा इसका। अगर आप एनुअली इसको पे करते हो तो चार हजार चौरासी रुपए का ये रहेगा, ठीक है। तो ये आपके पास एक ऑप्शन ये रहता है चार हजार चौरासी रुपए का, या फिर आप पर मंथ भी आप ले सकते हो, कोई इशू नहीं है, है ना। यहाँ पे कोई पूरे साल का लेने पे कोई अलग से डिस्काउंट नहीं है। डिस्काउंट लिंक जो है आपको डिस्क्रिप्शन मिल गया और उसी के थ्रू आप यहाँ पेज पे आओगे और आपको ये प्राइसिंग पड़ने वाली है, ठीक है। तो आप उसका यूज कर सकते हो डिस्काउंट लेगा। और अगर आपको सही कोर्सेज ढूंढने हैं, जैसे कि मैंने आपको कहा था कि ये एक बेसिक कोर्स है H T M L C S S का। अगर आपको H T M L courses C S S के और कोर्सेज चाहिए तो आपको यहाँ पर सिंपली टाइप करना है HTML, ठीक है, और यहाँ पर हम क्लिक कर देंगे HTML पे और ये HTML के कुछ कोर्सेज निकल के आ जाएंगे। और यहाँ पर view all HTML classes, और यहाँ पे आप देख सकते हो the basic of web, web design layout, learn how to describe your design with HTML and CSS, ठीक है। ये चार घंटे का सिर्फ HTML का रहेगा, ठीक है। और काफी डिटेल्ड कोर्सेज ये रहेंगे HTML के ऊपर। ये HTML CSS का डिटेल कोर्स एक और ये रहेगा दो घंटे का, है ना। तो यहाँ पर आपको HTML email development ऐसे बहुत सारे कोर्सेज आपको यहाँ पे मिल जाते हैं, ठीक है। तो कहने का मतलब ये है कि अगर आप Skillshare से कोर्सेज लेते हो तो आप आराम से बैठ के देख सकते हो कि आपको कौन सा कोर्स एग्जैक्टली लेना है यहाँ पे, ठीक है। आपको सारे के सारे सीखने की जरूरत नहीं है, आपको ये देखना है कि सबसे अच्छा किसने बताया। अगर मैं एक और कोर्स रेकमेंड करूंगा तो ये वाला रेकमेंड करूंगा, Responsive web designing essentials, HTML5 और CSS3 बूटस्ट्रैप, ये तीन चीजें यहाँ पर सिखाई गई, HTML5, CSS3 और बूटस्ट्रैप। तो ये एक बहुत लंबा कोर्स है सत्रह घंटे का, इसलिए मैंने इसमें ऐड नहीं किया। देखो सत्रह घंटे का कोर्स आज की डेट में कितने लोग लेंगे मुझे पता नहीं, लेकिन ये कोर्स था जब मैंने अपने अपना करियर स्टार्ट किया था ना, तो सबसे पहले मैंने HTML, CSS सीखा था, तो सबसे पहले जो कोर्स मैंने लिया था वो ये वाला था, है ना। तो ये कोर्स बहुत ही हेल्पफुल है आपको बेसिक से लेके एडवांस तक सब कुछ सिखाने के लिए। लेकिन उस टाइम पे मेरे पास टाइम था। अब आज की डेट में अगर आप एक बिगिनर है, आप कॉलेज पास आउट है, अभी अभी आप पास आउट हुए हैं, तो आपके पास बहुत टाइम है, तो आप ये वाला कोर्स भी ले सकते हो, ठीक है। तो ये एक ऑप्शन आपके पास रहता है, ठीक है। तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप डायरेक्टली जाके परचेस कर सकते हो। मंथली लेना है या फिर ईयरली लेना है आपके ऊपर है। यहाँ पर मैं कुछ भी नहीं बोलूंगा क्योंकि दोनों में आप अगर ओवरऑल पूरा साल का अगर लेते हो तो भी आपको वही प्राइस पड़ता है, और आप एक एक महीने करके लेते हो तो भी आपको वही प्राइस पड़ता है। तो मतलब कहने का मतलब ये है कि हो सकता है अगर आप मंथली लोगे तो आप ज्यादा फायदे में रहोगे, मतलब शायद छह महीने में आपका कोर्स कंप्लीट हो जाए, ठीक है, तो आपको आधे ही पैसे लगेंगे। तो इसलिए मैं रिकमेंड करूंगा मंथली ले लो आप, है ना, ज्यादा बेटर ऑप्शन रहेगा। तो आपको यहाँ पर सिंपली सात दिन का ट्रायल मिल जाता है। यहाँ पे बता देता हूँ मैं आपको, जब आप इसको ज्वाइन करोगे स्टार्ट योर फ्री सेवन डेज, तो पहले आप ट्रायल ले सकते हो सात दिन का, ठीक है। और ट्रायल लेने के लिए आपको यहाँ पर अपना जो कार्ड एंटर करना पड़ेगा, Visa, Mastercard, American Express या कोई भी आप इसमें कार्ड डाल दो, और उसके बाद छह दिन बाद सातवें दिन आपके पैसे काट लिए जाएंगे। तीन सौ चालीस जो भी आप मंथली लेते हो तो तीन सौ चालीस रुपए काटेंगे, और अगर आप ईयर लेते हो तो चार हजार काटेंगे, फिर एक साल बाद चार हजार फिर से काटेंगे। तो आपको क्या उससे पहले अपना सब्सक्रिप्शन कैंसिल करना है, ठीक है। चार हजार, चार हजार काटने के बाद एक साल खत्म होने से पहले पहले आपको जो है अपना सब्सक्रिप्शन कैंसिल करने का याद रखना। और अगर मंथली ले रहे हो तो अगर जिस महीने में भी आपको अपना सब्सक्रिप्शन कैंसिल करना है वो महीना खत्म होने से पहले सब्सक्रिप्शन कैंसिल कर देना, नहीं तो फिर से बिलिंग हो जाती है, क्योंकि ऑटोमेटिक बिलिंग इसके अंदर होती रहती है, ठीक है गाइस। तो मुझे उम्मीद है कि आपको सारी चीजें क्लियर हो गई होंगी। फिर भी आपको कोई भी डाउट है तो कमेंट करके पूछ सकते हैं। वीडियो में वीडियो लाइक जरूर कर दो, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जो प्रेस कर ले, क्योंकि किसी से हमारे आगे आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहेंगे। तो दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही, देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
तो दोस्तों उम्मीद है कि आपको वीडियो पसंद आएगा और पसंद आए तो इसे लाइक कर दीजिए, शेयर भी कर दीजिए और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए ताकि मैं नेक्स्ट कोई भी वीडियो अपलोड करूँ तो उसके नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलेंगे। तो आज के वीडियो में सिर्फ इतना ही, देखने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद।